दोस्तों, मैं अल्पना सरोज, स्वागत है आप सभी का Swadisht Bhojan में। दोस्तों, आज मैं आपको desi chicken बनाना बताऊंगी, वो भी ढाबा स्टाइल में, कि ढाबे स्टाइल में आप घर पे किस तरह से बना सकते हैं desi chicken. दोस्तों, आप ढाबे पे जाते हैं तो आपको बहुत ही लजीज स्वादिष्ट चिकन मिलता है खाने के लिए, जो कि आप सोचते हैं कि इसी तरह से हम घर पे बनाएं तो उस तरह से नहीं बनता है, पर आज मैं आपको उसी तरीके से और एकदम कलरदार और सब कुछ वैसे ही बनाना बताऊंगी। तो इसको शुरू करते हैं बनाना दोस्तों। तो इसको बनाने के लिए दोस्तों यहाँ पे मैंने लाल मिर्च सूखी वाली लिया है, तीखी मिर्च है। ये मैंने पेस्ट के लिए लहसुन ढेर सारा लिया है। ये मैंने तीन जवा लिया था मोटा वाला। उसके बाद चार प्याज लिया छोटे साइज़ का। उसके बाद दोस्तों थोड़ा सा हमें अदरक चाहिए। ढाबा जैसे चिकन बनाने के लिए दोस्तों सब खेल मसाले का ही होता है। तो ये मैंने गरम मिक्स मसाले लिया है। उसके बाद यहाँ पे थोड़ी सी हल्दी ली हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे मैंने मुर्गे को अच्छे से काट के धो करके साफ़ कर ली हूँ। दोस्तों कटिंग का भी वीडियो आपके साथ पहले ही शेयर कर दिया है। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो ऊपर दिए आई बटन पर क्लिक करके दोस्तों वीडियो देख सकते हैं कि desi मुर्गा आप घर पे किस तरह से काटें और कैसे साफ़ करें, वो मैंने पूरा प्रोसेस आपको बताया है। वहाँ पे आप ऊपर दिए आई बटन पर क्लिक करके वीडियो देख सकते हैं। अब इसे हम उबालेंगे तो इसे हम कुकर में ऐड कर देंगे सारे चिकन को उठा करके। दोस्तों अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में बेल की घंटी है उसे बजाना आप ना भूलिएगा। और दोस्तों वीडियो को लाइक करना तो बिल्कुल आप ना भूलिएगा, आप तो वीडियो को लाइक करते भी नहीं हैं। अगर आप लाइक करेंगे तो मुझे बहुत ही अच्छा लगेगा। तो चिकन को मैंने ऐड कर दिया है कुकर में। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे, ज़्यादा पानी ऐड नहीं करेंगे, चिकन वैसे भी पानी छोड़ेगा तो इसमें थोड़ा ही पानी ऐड करेंगे, मतलब एक छोटा गिलास जितना पानी ऐड कर देंगे। इसका ढक्कन लगा देंगे, चार पाँच सीटी आने तक इसे हम पकाएंगे। तो इसे हम चूल्हे पे अब चढ़ा देंगे। तो चार पाँच सीटी आने तक वेट करते हैं। तो ये रहा पांचवा सीटी हो गया है, इसे हम उतार देंगे नीचे ठंडा होने के लिए। जैसे कि ये ठंडा हो जाएगा तब इसे हम खोलेंगे। तो कुकर को चूल्हे पर से उतार के हम साइड में रख देंगे और जिस बर्तन में चिकन को बनाएंगे वो हम चूल्हे पर रखेंगे। तो दोस्तों आज मैं आपको बटुई में बनाना बताऊंगी ढाबा स्टाइल चिकन। तो ये देखिए अच्छे से ये ठंडा हो गया, इसे खोलते हैं कुकर को। तो ये देखिए दोस्तों चिकन बहुत ही अच्छे से पक गया है, इतना पका होना चाहिए। पूरा हम नहीं पकाएंगे, हंड्रेड परसेंट, फिफ्टी परसेंट ही पकाएंगे, क्योंकि अभी हमें ग्रेवी बनाते समय भी पका लेना है। इसका पानी हम फेंकेंगे नहीं, इस ग्रेवी में हम ऐड कर देंगे। तो मैंने चिकन को पलट लिया है। अब हम डाल देंगे तेल सरसों का। तेल थोड़ा ज़्यादा ऐड कर देंगे। तेल जैसे गर्म होगा वैसे चार मीडियम साइज़ का प्याज बारीक कट कर, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, दालचीनी का टुकड़ा और इसमें दो तेज़ पत्ता ऐड कर देंगे तड़के में। तड़का अच्छे से भूनेंगे। तो तड़का अच्छे से हमारा भून के तैयार हो गया। आप देख सकते हैं दोस्तों, इस तरह से आपको तड़के को फ्राई कर लेना है। अब इसमें हम मसाले जो पीसे हैं वो ऐड करेंगे। तो ये हमने जो मिक्स मसाले पीसे हैं वो डाल देंगे। उसके बाद हम इसमें अदरक, लहसुन, प्याज का पेस्ट ऐड करेंगे।
तो मसालों को हम बहुत ही अच्छे से भूनेंगे। तो मसालों को आपको बहुत ही अच्छे से भूनना है दोस्तों, इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखना। तो जब तक मसाले अच्छे से तेल ना छोड़ दे तब तक इसे भूनेंगे। उसके बाद इसमें डाल देंगे दो बड़ा चम्मच नमक या स्वाद अनुसार। अब इसमें हम डालेंगे कलर वाली मिर्च। तो मैंने आधा चम्मच कलर मिर्च डाला, इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। तो ग्रेवी आप देख सकते हैं दोस्तों अभी कितनी खूबसूरत दिख रही है। तो अभी इसे हम अच्छे से भूनेंगे। तो मसाला आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से हमारा भून के तैयार हो गया है। अब इसमें हम चिकन को ऐड कर देंगे। तो आराम से ऐड करेंगे। दोस्तों वैसे तो मैंने बहुत अलग अलग तरीके का चिकन आपके साथ बनाने का तरीका बता दी हूँ। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो ऊपर दिए बटन पे क्लिक करके दोस्तों वीडियो देख सकते हैं कि चिकन को आप अलग अलग तरीके से कैसे घर पे बना सकते हैं, स्वादिष्ट भी। तो चिकन को मैंने ऐड कर दिया है। चिकन को हम अच्छे से मसाले में मिलाएंगे। चूल्हे की आंच इस समय हम तेज़ रखेंगे और हाथ को बचाते हुए ही चिकन को मिलाएंगे और अच्छे से चिकन को हम इस समय भूनते रहेंगे। जब मसाले के साथ अच्छे से चिकन भून जाएगा तब इसमें हम पानी ऐड कर देंगे। मसाले के साथ चिकन अच्छे से भुन गया दोस्तों, इसमें पानी ऐड कर देंगे। तो आपको पानी जितना ज़रूरत है उतना ही ऐड करें। यहाँ पे मैं दो बड़े लोटा पानी डालूंगी। चिकन पकेगा भी तो इसलिए थोड़ा ज़्यादा पानी यहाँ पे मैंने ऐड किया है। इसे अच्छे से मिला देते हैं। मिलाने के बाद दोस्तों इसे हम ढक करके पाँच छः मिनट तक पकाएंगे मीडियम आंच पे। तो इसे हम पकने के लिए छोड़ देते हैं। दोस्तों अभी तक आपने अगर मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पे फॉलो नहीं किए हैं तो वहाँ पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों चिकन बनाते समय आप इस बात का ज़रूर ध्यान रखना कि उसमें आपको मसाले अच्छे क्वालिटी के डालने हैं, मसाले में कंजूसी नहीं करनी है, तभी जाके आपका ढाबा स्टाइल में चिकन बन के बहुत ही अच्छे से तैयार हो जाएगा। तो ये मैं चिकन को छः मिनट तक पूरा पकाई हूँ। चिकन अच्छे से पक गया है। इसमें हरा धनिया ऊपर से ऐड कर देंगे ढेर सारा, मिला देते हैं। तो आप देख सकते हैं ग्रेवी कितनी थिक हो गई है। बस इतना ही ग्रेवी थिक हमें रखना है। और देख सकते हैं चिकन भी बहुत ही अच्छे से पक के तैयार हो गया है। इसी तरह से इसे हमें पका लेना था। तो अब इसे हम दोस्तों चूल्हे पर से उतार के नीचे रख लेंगे और ठंडा होने के बाद सर्व करेंगे। आप चाहें तो इसे गर्मा गर्म भी सर्व कर सकते हैं, पर बहुत ही अच्छा कलर आ जाता है ठंडा होने के बाद। यहाँ पे पर मैं आपको तुरंत ही सर्व करके दिखाऊंगी, फिर भी बहुत ही खूबसूरत इसमें कलर आया है और बहुत ही अच्छा दिख रहा है। स्वाद में तो आप पूछो मत कि स्वाद इसका कितना अच्छा था। स्वाद सच में बहुत ही अच्छा था। अगर इस तरीके से आप बनाएंगे तो आप ढाबे पे जाना भूल जाएंगे और घर पे ही बना के खाना पसंद करेंगे ढाबा स्टाइल चिकन। तो यहाँ पे मैं इसे प्लेट में सर्व कर दे रही हूँ। तो ये रहा दोस्तों हमारा desi chicken dhaba style में पूरी तरह से बन के कंप्लीट है। तो दोस्तों आप इस रेसिपी को बनाइए, खाइए और मुझे कमेंट में बताइए दोस्तों कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।